क्या केशव प्रसाद मौर्य उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं? अखिलेश यादव ने जो ऐलान किया है, क्या मतलब है उसका? आगे मैं बताऊंगा आपको उत्तर प्रदेश का नया मुख्यमंत्री कौन होगा और अखिलेश यादव ने मंच से ऐसा ऐलान क्यों किया है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak. अखिलेश यादव ने एक बार फिर से कहा है कि केशव प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी में आ जाएं, BJP में उन्हें सम्मान नहीं दिया जा रहा है और वे समाजवादी पार्टी में आ जाएंगे तो उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा। और अब मुख्यमंत्री बनने की चाहत अखिलेश यादव को नहीं है। अखिलेश यादव चाहते हैं बहुजन समाज का कोई नेता उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बने, क्योंकि जो सम्मान केशव प्रसाद मौर्य को मिलना चाहिए था, BJP वाले वो सम्मान केशव प्रसाद मौर्य को नहीं दे पा रहे हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि उत्तर प्रदेश में दो दो डिप्टी सीएम हैं, दोनों इधर उधर घूम रहे हैं, उन्हें सम्मान नहीं मिल पा रहा है। वे सौ विधायक को लेकर के समाजवादी पार्टी में आ जाएं, उन लोगों को सीएम बना दिया जाएगा। सोचिए कितना बड़ा बयान है। ये जो बातें कही गई हैं किसी घर में घुस के या किसी कमरे में नहीं कही गई हैं, बल्कि रामपुर में प्रचार करने के लिए अखिलेश यादव आए हुए थे और खुले मंच से ऐलान कर दिया, आ जाओ समाजवादी पार्टी में सौ विधायक लेकर के हम आपको मुख्यमंत्री बना देंगे। हालांकि टीवी मीडिया किस तरीके से प्रोपेगेंडा रचती है, टीवी मीडिया नहीं चाहती कि बहुजन समाज का कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री बन सके, बहुजन समाज का कोई व्यक्ति आगे बढ़ सके, क्योंकि टीवी मीडिया पर किसका कब्जा है आप सबको पता है, सवर्ण समाज के लोग बैठे हुए हैं। इसके बाद फिर क्या हुआ, केशव प्रसाद मौर्य दिल्ली में थे और इसके बाद वहां पर तमाम मीडिया कर्मी पहुंच गए और उन लोगों ने केशव प्रसाद मौर्य के मुंह में माइक घुसेड़ दिया और पूछे आप क्या कहना चाहते हैं, तो केशव प्रसाद मौर्य ने वही पुरानी घिसी पिटी रटी रटाई बातें कह दी, हम लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से आते हैं, हम लोग अब समाजवादी पार्टी में नहीं जाएंगे, समाजवादी पार्टी में गुंडे हैं, मवाली हैं, अपराधी हैं, भ्रष्टाचारी हैं, हम लोग BJP के सेवक हैं, BJP में रहेंगे, जनता का सेवा करते रहेंगे। समझ नहीं आता कि किस तरीके से मीडिया वाले पूरे मामले को तूल देने का काम करते हैं। मीडिया वाले नहीं चाहते हैं बहुजन समाज का कोई व्यक्ति कभी आगे बढ़ सके, कभी प्रधानमंत्री बन सके, कभी राष्ट्रपति बन सके, कभी सीएम बन सके, कभी डिप्टी सीएम बन सके, कभी प्रोफेसर बन सके। कभी नहीं चाहते टीवी मीडिया वाले, क्योंकि सवर्ण समाज का कब्जा है। लेकिन अखिलेश यादव ने दोबारा से ऐलान किया है और भरे मंच से ऐलान कर दिया है। इसके बाद जो BJP के लोग थे, BJP के नेता थे, बिलबिलाने लगे, परेशान होने लगे। समाजवादी पार्टी के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वे लोग खुशियां मनाने लगे। उन लोगों ने कहा अखिलेश यादव बहुत बड़े नेता हैं और अखिलेश यादव में अब माननीय मुलायम सिंह यादव की तस्वीर दिखाई देती है। कुछ समाजवादी पार्टी के नेता यहाँ तक कहते हैं, अगर आप अखिलेश यादव को गौर से देखेंगे तो पता चलता है साक्षात मुलायम सिंह यादव बैठे हुए हैं। और ये बातें तब कही जा रही है जब मुलायम सिंह यादव हमारे बीच में अब नहीं हैं, तभी से लेकर के ये सारी बातें कही जा रही हैं। उत्तर प्रदेश में उपचुनाव हो रहा है, दो विधानसभा सीट और एक लोकसभा सीट पर मतदान होना है। अगले कुछ दिनों में वहां पर मतदान होगा। लेकिन जिस तरीके से बयान अखिलेश यादव का सामने आया है, ये बयान वास्तव में चौंकाने वाला है। और अखिलेश यादव ने अब ऐलान भी कर दिया है, उन्हें मुख्यमंत्री बनने की चाहत नहीं है। वे लोग चाहते हैं किसी भी तरीके से बहुजन समाज का व्यक्ति नेता बने, बहुजन समाज का व्यक्ति मुख्यमंत्री बने। समाजवादी पार्टी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट भी किया गया है। समाजवादी पार्टी ने लिखा है, हम डिप्टी सीएम को फिर ऑफर दे रहे हैं, सौ विधायक लाओ, हम आपका साथ देंगे, आप मुख्यमंत्री बन जाओ। तकरीबन 111 विधायक के आसपास समाजवादी पार्टी के पास में हैं और इसके अलावा आरएलडी का समर्थन है। और वहीं जो सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर आजकल वो बगावत कर लिए हैं, लेकिन तब भी विधायक सौ से ज़्यादा है। और अगर केशव प्रसाद मौर्य सौ विधायक लेकर के समाजवादी पार्टी में आ जाते हैं तो समाजवादी पार्टी की सरकार बन जाएगी और केशव प्रसाद मौर्य बहुत ही आसानी के साथ अब उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन सकते हैं। न्यूज़ 24 ने लिखा है, BJP के दोनों डिप्टी सीएम सौ विधायक लाओ, सपा के समर्थन से सीएम बन जाओ। और वैसे भी जब तक BJP की सरकार है, जब तक योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वे नहीं चाहेंगे कोई बहुजन समाज का नेता, कोई बहुजन समाज का व्यक्ति उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बन जाए। वैसे भी आपको पता है कितनी लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती हैं, कितना मेहनत करना पड़ता है, तब इसके बाद किसी को जाकर के सीएम पद, डिप्टी सीएम पद मिल पाता है। लेकिन डिप्टी सीएम का पद जो है ये कोई संवैधानिक पद नहीं है, क्योंकि BJP ने ही प्रथा निकाली थी deputy CM, deputy PM, deputy और ना जाने क्या क्या, डिप्टी स्पीकर, डिप्टी अलग अलग चीज़ें हैं। तो अब डिप्टी सीएम है, अगर ये समाजवादी पार्टी में जाते हैं तो ये सीएम बन सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको क्या लगता है, केशव प्रसाद मौर्य को क्या उत्तर प्रदेश का सीएम बनाया जाना चाहिए? और अगर सीएम बनाया जाना चाहिए तो आप लोगों को क्या-क्या उम्मीदें रहेंगी? क्या आप भी चाहते हैं बहुजन समाज का व्यक्ति सीएम बन सके? National Dastak लगातार आपकी बात करता है, बहुजनों की बात करता है, बहुजनों को आगे बढ़ाने की बात करता है। और अगर सपा में आ जाते हैं सौ विधायक लेकर के डिप्टी सीएम साहब यानी केशव प्रसाद मौर्य साहब, तो वे उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन सकते हैं। अपनी राय बताइएगा जरूर। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।